हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संदीप और स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों आज का ये वीडियो मारवाड़ी कॉलेज रांची के इंटरमीडिएट सेक्शन से रिलेटेड है और इस वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूं वो बेसिकली इंटरमीडिएट सेक्शन के 11th क्लास में एडमिशन लेने वालों के लिए है। तो जो भी स्टूडेंट जो हैं एडमिशन ले रहे हैं 11th क्लास में, वो इस वीडियो को केयरफुली वॉच कीजिए स्टार्टिंग से लास्ट तक, ताकि आप अच्छी तरह से जो कुछ भी है वो समझ सकें, ठीक है। और क्या है इन्फॉर्मेशन ये तो आप थंबनेल में देख ही चुके होंगे, तो थोड़ा सा वेट करें, आगे इस वीडियो में मैं आप सभी को सभी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ, ठीक है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगता है, हेल्पफुल लगता है और साथ ही साथ आगे भी इस तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप पाना चाहते हैं मारवाड़ी कॉलेज रांची से रिलेटेड, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और साथ ही साथ इस वीडियो को अपने उन दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं जिनके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो हमारे Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इमीडिएटली अपडेट्स और नोटिस मारवाड़ी कॉलेज से रिलेटेड आपको मिल सकता है। साथ ही साथ किसी भी तरह का क्वेरी कर सकते हैं, किसी भी तरह का क्वेश्चन डाउट हो तो वो भी क्लियर करा सकते हैं। अगर आप Telegram ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, तो जा करके वहाँ से आप इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब बिना आपका टाइम वेस्ट किए मैं यहाँ पर बात करता हूँ इन्फॉर्मेशन के बारे में। जैसा कि मैंने बताया, ये जो इन्फॉर्मेशन है उन स्टूडेंट्स के लिए है जो इंटरमीडिएट सेक्शन के 11th क्लास में एडमिशन लेने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि जिन्होंने भी अप्लाई किया था फॉर्म इंटरमीडिएट सेक्शन के लिए, उनका जो है यहाँ पर कट ऑफ लिस्ट आ चुका है। तो कट ऑफ लिस्ट आने के बाद अब यहाँ पर एडमिशन का प्रोसेस कैसा होने वाला है, कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको दूंगा। तो आप इस वीडियो को केयरफुली बिना स्किप किए हुए आगे देखते जाइए, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं जो कट ऑफ लिस्ट है उसको, और वहाँ पर जो भी जानकारी है, जो भी इंस्ट्रक्शन है वो हम यहाँ पर देखते हैं और समझते हैं, ठीक है। अगर आप भी देखना चाहते हैं जो कट ऑफ लिस्ट है तो आपको क्या करना है, मारवाड़ी कॉलेज रांची का जो इंटरमीडिएट सेक्शन वाला जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें आना है। और आने के बाद आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आने के बाद आप नोटिस बोर्ड में देख पाएंगे जो है eleven first cut off list and admission process, इस पर आपको क्लिक करके डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। आप इस पर क्लिक कीजिएगा, डाउनलोड हो जाएगा। अब डाउनलोड करने के बाद इस तरह से पीडीएफ ओपन होगा। तो ओपन करने के बाद यहाँ पर आप जो है कट ऑफ लिस्ट जो है वो देख पाएंगे, ठीक है। यहाँ पर बॉयज़ सेक्शन के लिए है और नीचे स्क्रॉल करके देखिएगा तो आपको यहाँ पर गर्ल्स सेक्शन का भी दिख जाएगा। उसके बाद जो है यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जो एडमिशन से रिलेटेड है कि किस तरह से आपको एडमिशन यहाँ पर लेना है, ठीक है, क्या प्रोसेस है, वो सभी चीज़ें यहाँ पर दिया गया है। तो आपको केयरफुली सभी चीज़ें पढ़ना है। लेकिन पहले हम यहाँ पर देखेंगे जो डेट है एडमिशन के लिए वो यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। जो भी एडमिशन डेट है फर्स्ट कट ऑफ लिस्ट का वो यहाँ पर दिया गया है 24 जुलाई से यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है और लास्ट डेट जो है यहाँ पर 27 जुलाई तक है, ठीक है। हो सकता है चांस है थोड़ा बहुत कि जो लास्ट डेट है एडमिशन का वो एक्सटेंड हो, पर यहाँ पर ज़्यादा उम्मीद नहीं रखना है, ठीक है। जो भी यहाँ पर लास्ट डेट दिया गया है उसी के अंदर में ही आपको एडमिशन ले लेना है। चलिए अब यहाँ पर हम देखते हैं जो बॉयज़ सेक्शंस का first provisional cut off list है वो, ठीक है। तो यहाँ पर पहले आर्ट्स का स्टूडेंट्स के लिए दिया गया है एस सी, एस सी के लिए जो यहाँ पर कट ऑफ है वो है forty one percent, S T के लिए fifty seven, B C two के लिए सिक्सटी टू है, बी सी वन के लिए सिक्सटी सिक्स और मेरिट लिस्ट जो है इसमें है सिक्सटी नाइन। ये हो गया लोकल के लिए। और जो स्टूडेंट्स हैं आउटसाइड के, ठीक है, आउटसाइडर स्टूडेंट, उनका यहाँ पर एस सी वालों के लिए फोर्टी टू परसेंट है, एस टी के लिए फिफ्टी एट परसेंट है, बी सी टू का सिक्सटी थ्री परसेंट है, बी सी वन का सिक्सटी सेवन परसेंट है और यहाँ पर मेरिट लिस्ट में है सेवेंटी परसेंट, ठीक है। तो ये हो गया आर्ट्स वालों के लिए। अब यहाँ पर दिया गया है साइंस के लिए, ठीक है। तो साइंस के जो स्टूडेंट्स हैं जिनका भी थर्टी परसेंट से ऊपर है वो यहाँ पर जाकर एडमिशन ले सकते हैं। उसके बाद है यहाँ कॉमर्स के स्टूडेंट्स के लिए, तो कॉमर्स का भी सेम वही चीज़ें है थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है। फिर यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखने को मिलेगा गर्ल्स सेक्शन के लिए जो first provisional cut off list है वो, ठीक है। तो यहाँ पर आर्ट्स के स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर दिया गया है forty three percent merit list, मतलब जिनका भी यहाँ पर फोर्टी थ्री परसेंट है, ठीक है, और जिन्होंने फॉर्म अप्लाई किया हुआ है वो जा करके यहाँ पर वेबसाइट के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। सारा चीज़ यहाँ पर ऑनलाइन होने वाला है, मैं आगे बताऊँगा, ठीक है। यहाँ पर जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं उनका भी थर्टी थ्री परसेंट है और कॉमर्स का भी थर्टी थ्री परसेंट है। अगर आपका इतना भी परसेंट है जितना यहाँ पर कट ऑफ लिस्ट में दिया गया है तो आप वेबसाइट के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। और बाकी जो भी इंस्ट्रक्शन है वो यहाँ पर चलिए देखते हैं। फर्स्ट नंबर पे दिया गया है कक्षा ग्यारहवीं में अनंतिम प्रवेश पूर्णतः कॉलेज प्रवेश समिति द्वारा प्रकाशित कट ऑफ सूचियों के आधार पर लिया जाएगा। जो भी वहाँ पर मैंने आप सभी को पहले बताया कट ऑफ लिस्ट, उसके आधार पर ही एडमिशन यहाँ पर लिया जाएगा, ये कहा जा रहा है। सेकेंड नंबर पे है अनंतिम प्रवेश महाविद्यालय की वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन प्रवेश शुल्क भुगतान सहित लिया जाएगा। यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपको वेबसाइट के थ्रू ही एडमिशन लेना है, जो यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है, ठीक है, इसके थ्रू ही आपको एडमिशन लेना है। और जो यहाँ पर प्रवेश शुल्क मतलब एडमिशन फ़ी जो यहाँ पर लगेगा वो आपको पेमेंट करना है। थर्ड नंबर पर दिया गया है छात्रों को निर्देशित किया जाता है कि प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन के दौरान उनके द्वारा अपलोड किए गए अप, अपने प्रासंगिक मूल दस्तावेज प्रमाण पत्र अपने पास तैयार रखें। जो भी आप यहाँ पर अपलोड करेंगे सभी चीज़ें, सभी डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार रखना है आगे के फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। फोर्थ नंबर पे है महाविद्यालय प्राधिकरण द्वारा दस्तावेजों प्रमाण पत्रों के गहन भौतिक सत्यापन के बाद ही प्रवेश की पुष्टि की जाएगी। जैसा कि मैंने आप सभी को बताया, ये जो होगा अभी आप वेबसाइट के थ्रू करेंगे वो प्रोविजनल एडमिशन होगा। उसके बाद जो होगा फिजिकल वेरिफिकेशन होगा। फिजिकल वेरिफिकेशन में आपको कॉलेज जाना होता है, वहाँ पर जा कर के सारा डॉक्यूमेंट्स जो है वो आप लेते जाएंगे और वहाँ पर वेरिफिकेशन कराएंगे। अगर सभी डॉक्यूमेंट्स आपके सही निकले तो आपका जो एडमिशन होगा यहाँ पर पुष्टि हो जाएगी, मतलब आपका जो है एडमिशन अब हो चुका है। फाइव नंबर पे है भौतिक सत्यापन की तिथि की सूचना अनंतिम रूप से प्रवेशित छात्रों को बाद में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जैसे कॉलेज की वेबसाइट, समाचार पत्र आदि के माध्यम से दी जाएगी।
और जैसे कि मैंने बताया आपको फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए कॉलेज जाना होगा, तो वो जो डेट होगा फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए वो आपको कॉलेज की वेबसाइट में देखने को मिल सकता है या फिर समाचार पत्र में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जब वहाँ पर प्रकाशित किया जाएगा, ठीक है। सिक्स नंबर पे है, भौतिक सत्यापन के समय अनंतिम रूप से प्रवेशित छात्र को निम्नलिखित दस्तावेज प्रस्तुत करने होंगे। यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट्स दिए गए हैं जो आपको फिजिकल वेरिफिकेशन के समय आपको कॉलेज ले जाने होंगे, ठीक है। यहाँ पर दिया गया है admit card of class tenth, marksheet of class tenth, school leaving certificate SLC या TC, character certificate, migration certificate, caste certificate and income certificate if applicable. यहाँ पर जितने भी डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं ये सभी आपको फिजिकल जो वेरिफिकेशन होगा उसमें ले जाना होगा, ठीक है। और ध्यान रखिए यहाँ पर आपको पहले ही बताया गया है original and set two of xerox copy. जो भी यहाँ पर आप डॉक्यूमेंट्स ले जाएंगे सबका दो जीरोक्स कॉपी होना चाहिए और साथ में ओरिजिनल कॉपी भी ले जाना है। उसके बाद यहाँ पर सेवन नंबर पे है, अनंतिम रूप से प्रवेशित छात्रों को प्रवेश रद्द कर दिया जाएगा और उनके द्वारा जमा की गई फीस निम्नलिखित परिस्थितियों में स्वतः ही जब्त कर ली जाएगी। अगर आपका कंडीशन इसमें से किसी का ऐसा होता है तो आपका स्वतः मतलब कि अपने आप ही यहाँ पर जो है एडमिशन यहाँ पर रद्द हो जाएगा और जो आप फीस जमा किए हुए रहेंगे वो कॉलेज ही रख लेंगे। यहाँ पर कोई भी आप दावा नहीं कर सकते हैं कि आपको एडमिशन का जो फीस है वो मिल जाए, ठीक है। किस कंडीशन में आपका ऐसा होगा यहाँ पर दिया गया है, यदि छात्र भौतिक सत्यापन की नियत तिथि पर उपस्थित नहीं होता, जो भी वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर डेट यहाँ पर निकाला जाएगा, अगर वहाँ अगर आप उपस्थित नहीं होते हैं तो आपका जो है यहाँ पर एडमिशन रद्द कर दिया जाएगा, एडमिशन जो है कैंसिल हो जाएगा। सेकेंड नंबर पर है, यदि छात्र उपरोक्त तो किसी भी मूल दस्तावेज प्रमाण पत्र को प्रस्तुत करने में असमर्थ है, अगर आप जो भी डॉक्यूमेंट्स वहाँ पर पहले बताए गए हैं अगर उनको आप नहीं ले जाते हैं तो भी आपका यहाँ पर एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। थर्ड नंबर पे है, यदि अपलोड किए गए दस्तावेजों और मूल दस्तावेजों के साथ नाम, तिथि और आंकड़ों का मेल नहीं है, अगर आपका जो है डॉक्यूमेंट्स उसमें अगर किसी भी प्रकार का मिसमैच हो जाता है नाम के साथ या फिर किसी भी प्रकार से जो डेट वगैरह है तो आपका यहाँ पर एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। फोर्थ नंबर पे है, यदि छात्र मूल एसएलसी और सीसी जमा करने में असमर्थ है, अगर आपका जो भी टीसी या फिर जो भी एसएलसी वगैरह होता है अगर आप उसको यहाँ पर सबमिट नहीं कर पाते हैं तो भी आपका यहाँ पर एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। फिफ्थ नंबर पे है, यदि कोई दस्तावेज फर्जी और जाली पाया जाता है, इस मामले में उम्मीदवार और उसके माता-पिता के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। अगर आपका कोई भी डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर फेक या फिर किसी भी प्रकार का जाली पाया जाता है तो पहले तो एडमिशन कैंसिल होगा ही, उसके साथ ही साथ यहाँ पर कहा गया है कि आपके माता-पिता या फिर आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। एट नंबर पे है, भौतिक सत्यापन के समय जारी होगा कॉलेज का आईडी कार्ड। जब आप भौतिक सत्यापन के लिए जाएंगे, फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे, उसी समय आपको कॉलेज का आईडी कार्ड भी प्राप्त होगी।
नाइन्थ नंबर पे है, अंतिम तिथि समाप्त होने के बाद उम्मीदवारों का प्रवेश के लिए कोई भी दावा मान्य नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पर कहा जा रहा है जो भी लास्ट डेट है, माना कि यहाँ पर 27 जुलाई जो है लास्ट डेट है एडमिशन का, तो वो यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, ठीक है, एक्सपायर हो जाता है डेट, तो उसके बाद आप यहाँ पर दावा नहीं कर सकते हैं कि आपका एडमिशन कॉलेज के द्वारा लिया नहीं जा रहा। ये जो लास्ट डेट है वो लास्ट डेट रहेगा, उसके बाद आप एडमिशन नहीं ले सकते। तो ये सभी इंस्ट्रक्शंस हैं, गाइडलाइंस है आपके एडमिशन से रिलेटेड, आपको इसके थ्रू ही एडमिशन लेना है। ये सभी चीज़ें जो है यहाँ पर जो कहा गया है सभी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है और इसके बाद ही आपको एडमिशन लेना है। ठीक है, मेरे ख्याल से सभी जो यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस हैं, गाइडलाइंस है, वो आपको समझ में आ गया होगा। कहीं पर आपको समझने में दिक्कत होती है, कोई भी प्रॉब्लम होता है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। ठीक है, इसके बाद जो Admission Process है, आपको कैसे एडमिशन लेना है, कैसे फ़ी पेमेंट वगैरह करना है, ये सभी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। I hope ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। और भी इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।